अच्छा भैया एक बात बताओ। 24 घंटा नरेंद्र मोदी टीवी पे दिखता है ना? दिखता है ना? भैया टीवी किसानों का है क्या? टीवी मजदूरों का है क्या? टीवी गरीबों का है क्या? दलितों का, आदिवासियों का किसका है? अदानी का है? तो सीधी सी बात है, चौदह लाख करोड़ उधर माफ़ होते हैं, इधर चौबीस घंटा उसका चेहरा दिखता है। नहीं, आप खुशी से ताली बजा रहे हो, अच्छी बात है। खुशी से ताली बजा रहे हो, अच्छी बात है। मगर नुकसान तो आपका हो रहा है ना। नरेंद्र मोदी जी भारत माता की जय कहते हैं, उनको अदानी जी की जय कहनी चाहिए। काम तो उनका करते हैं। जीएसटी आपके जेब से निकल रहा है। किसके जेब से? पिछड़ों की जेब से, दलितों की जेब से, आदिवासियों की जेब से, गरीब जनरल लोगों के जेब से निकल रहा है। और चौदह चौदह लाख करोड़ रुपया नरेंद्र मोदी ने बीस पच्चीस लोगों का कर्जा माफ़ कर दिया। तो मैंने सवाल पूछा, पार्लियामेंट हाउस में नरेंद्र मोदी उस साइड, मैं इस साइड, मैंने सवाल पूछा, नरेंद्र मोदी जी एक बात बताइए, अगर आप कहते हो भारत माता की जय का नारा लगाते हो और आप हर भाषण में कहते हो मैं ओबीसी, मैं ओबीसी, मैं ओबीसी, तो मुझे एक बात बता दो, ये जो नब्बे अफसर हिंदुस्तान को चलाते हैं, जिसको हम secretary to government of India कहते हैं, कैबिनेट सेक्रेटरी कहते हैं, इनमें से ओबीसी कितने, इसमें से दलित कितने, इसमें से आदिवासी कितने? आप भागीदारी की बात करते हो, ठीक है, आज पार्लियामेंट हाउस में मुझे बता दो, देश को जो चलाते हैं उसमें से ओबीसी कितने, दलित कितने, आदिवासी कितने? नरेंद्र मोदी एक शब्द नहीं बोले, चुप हो गए। नहीं सुनिए, क्योंकि आपको यह बात गहराई से समझनी होगी। नरेंद्र मोदी चुप हो गए और फिर अगले भाषण में नरेंद्र मोदी की जो सच्ची सोच है वो निकल आई। अगले भाषण में नरेंद्र मोदी कहते हैं, मित्रों, देश में कोई जात नहीं है, देश में सिर्फ़ एक जात है, वो है गरीब। बात समझिए, जब ओबीसी को भागीदारी देने की बात आई, जब दलितों को भागीदारी देने की बात आई, जब आदिवासियों को भागीदारी देने की बात आई, तो नरेंद्र मोदी कहते हैं, भैया इस देश में ना ओबीसी, ना दलित, ना आदिवासी। जब चुनाव जीतने की बात आई, नरेंद्र मोदी जी कहते हैं, मैं तो ओबीसी हूँ भाइयों बहनों, मैं तो हूँ ओबीसी। अरे या या आप ओबीसी हैं या फिर एक इस देश में एक जात है, आप बता दो। राजस्थान की सरकार के पास जीएसटी का पैसा आता है, हमने यहाँ पे स्वास्थ्य योजना शुरू कर दी।
मुफ्त में सबको इलाज हो रहा है, मुफ्त में सबका इलाज हो रहा है। दिल का दौरा पड़ता है, चलो चलो राजस्थान के किसी भी अस्पताल में जाओ, फ्री में इलाज कराओ। पैर टूटता है, चलो चलो भैया प्लास्टर लगाओ, फ्री में करो। एक्सीडेंट सड़क पे होता है, भाई चलो इमरजेंसी में ले जाओ, फ्री में है राजस्थान में। कैंसर हुआ, लिवर की बीमारी हो, डायबिटीज हो, कुछ भी हो, कांग्रेस पार्टी की सरकार कहती भैया हम तो मुफ्त में करवाएंगे, हम एक रुपया नहीं निकलवाएंगे। ये हैं कौन जो अस्पताल में जाते हैं? पचास परसेंट पिछड़े, चौदह परसेंट दलित, बारह परसेंट आदिवासी। तो हमारा पैसा भारत माता की जेब में जा रहा है, आपकी जेब में जा रहा है, उनका पैसा अदानी जी की जेब में जा रहा है। चौदह लाख करोड़ आपका ही तो पैसा गया, जीएसटी में आपका ही तो पैसा गया, आपकी तो कनाल नहीं बनी ना। तो बिल्कुल साफ बात है, नरेंद्र मोदी, सुन लीजिए, नरेंद्र मोदी जाति जनगणना नहीं कर सकता। कुछ भी हो जाए नरेंद्र मोदी नहीं कर सकता, क्योंकि नरेंद्र मोदी अदानी के लिए काम करता है। जाति जनगणना राहुल गांधी कर सकता है, कांग्रेस पार्टी कर सकती है। नरेंद्र मोदी ने चौदह लाख करोड़ रुपया हिंदुस्तान के सबसे बड़े अरबपतियों का कर्जा माफ किया है। चौदह लाख करोड़ रुपया। भाइयों और बहनों, इनमें से ओबीसी कितने, दलित कितने, आदिवासी कितने, ये बताओ मुझे। चौदह लाख करोड़ रुपया कर्जा माफ किया नरेंद्र मोदी ने, उसमें एक आदिवासी नहीं, एक दलित नहीं, एक पिछड़ा नहीं, मतलब हिंदुस्तान की 80 परसेंट आबादी में से कोई नहीं। चौदह लाख करोड़ रुपया का तोहफा दिया अपने मित्रों को। अगर मैं भारत माता की जय का नारा कहूंगा या आपसे कहलवाऊंगा तो सचमुच में भारत माता की जय तो करनी पड़ेगी ना। भारत माता आप लोग हो, भारत माता किसान है, मजदूर हैं, गरीब लोग हैं, भारत माता वही है। तो नरेंद्र मोदी जी आते हैं, कहते हैं भारत माता की जय, और दूसरी तरफ अदानी का काम कर रहे हैं चौबीस घंटा। तो अगली बार आएंगे उनसे आप कहिए नरेंद्र मोदी जी जाति जनगणना करा दीजिए।
मैं आपको बता रहा हूं, राजस्थान में तो ऑर्डर दे दिया हमने, जाति का सेंसस होगा और जैसे ही दिल्ली में सरकार आएगी जाति जनगणना हमारा पहला काम होगा। पिछड़ों को पता लग जाएगा कि भैया आपकी आबादी कितनी है, दलितों को, आदिवासियों को साफ पता लग जाएगा और आपकी सच्ची भागीदारी शुरू होगी। भारत, भारत माता की जय तब जाके शुरू होगी। ये जो फ्री में इलाज हो रहा है, ये जो पैसा आपके बैंक अकाउंट में जाता है, बीजेपी का आपने वोट दिया ना, ये सब बंद हो जाएगा, सारा का सारा बंद हो जाएगा। अदानी का काम शुरू हो जाएगा, किसानों का कर्जा माफ भूल जाइए, फ्री में इलाज भूल जाइए, पांच सौ रुपए का गैस सिलेंडर भूल जाइए। तो कांग्रेस पार्टी का पूरा समर्थन कीजिए, ओपीएस भूल जाइए, तो कांग्रेस पार्टी का पूरा समर्थन कीजिए और मिलकर सचमुच में भारत माता की जय करनी है। अभी चांदना जी ने नारा लगवाया भारत माता की जय, तो सवाल है, सब लोग ये नारा लगाते हैं, बहुत सुनने को मिलता है भारत माता की जय, मगर ये भारत माता है कौन, ये है क्या? सवाल है जिसकी हम जय करते हैं, सब लोग करते हैं, मैं करता हूं, आप लोग करते हो, सब लोग करते हैं। तो ये भारत माता ये है कौन? देखिए, ये भारत माता ये धरती है, हाँ ना हैगी? ये भारत माता इस देश के लोग हैं, हैं? आप सबके भाई बहन, माता पिता, गरीब लोग, अमीर लोग, बुजुर्ग लोग, सारे के सारे जो लोग हैं जिनमें ये आवाज गूंजती है भारत माता की, ये भारत माता है। सही?
तो मैंने सिर्फ़ एक सवाल पूछा है। पार्लियामेंट हाउस में मैंने भाषण दिया और मैंने कहा कि देखिए, मैं जानना चाहता हूँ, हम ये नारा रोज लगाते हैं, मैं जानना चाहता हूँ ये भारत माता कौन है? कौन है ये भारत माता? मतलब ये लोग कौन है? कितनी आबादी किसकी है? आदिवासी कितने? दलित कितने? पिछड़े लोग कितने? गरीब कितने? अमीर कितने? अगर हम नारा लगाते हैं भारत माता की जय, और अगर हम भारत माता के लिए लड़ते हैं, खून देने के लिए तैयार हैं, तो ये भारत माता है कौन? ये तो पता लगाना ही पड़ेगा। सही? अगर हमें मालूम ही नहीं इस देश में पिछड़े कितने, दलित कितने, गरीब कितने, तो भारत माता की जय का मतलब क्या है? तो मैंने ये पार्लियामेंट में बोला, कहा कि इस देश को अब क्रांतिकारी काम करना पड़ेगा, इस देश को जाति जनगणना करवानी पड़ेगी।